नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका किट्टू टिफिन में। और आज हम बनाने जा रहे हैं मटर पुलाव की रेसिपी। नॉर्मल चावल से, बासमती चावल का उपयोग नहीं किया है मैंने। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमने लिया है एक पैन और उसमें डालेंगे थोड़ा सा तेल और ये कुछ सूखे मसाले खड़े। इनको डाल के हम थोड़ा 30 सेकंड के लिए हल्का सा क्रैकल होने देंगे। जैसे ही मसाले चटकने लगेंगे, फिर हम इसमें मिलाएँगे एक छोटा साइज़ का स्लाइस किया हुआ प्याज। प्याज को हल्का सा भूनना है, गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। गोल्डन ब्राउन करेंगे तो प्याज का कलर गोल्डन ब्राउन होते ही पूरा पुलाव का कलर भी चेंज हो जाएगा, इसलिए हल्का सा बस। और साथ ही थोड़ा सा जिंजर गार्लिक का पेस्ट, इसको भी और थोड़ा दो हरी मिर्च लंबी लंबी कटी हुई, एक से डेढ़ मिनट इसको फ्राई कर लेंगे, जिससे कि मिर्ची और अदरक लहसुन का कच्चापन निकल जाए। जैसे ही हमारा प्याज हल्का हल्का ट्रांसलूसेंट होने लगेगा, हम इसमें मिलाएँगे थोड़े से काजू के टुकड़े, 10 से 15। काजू को भी हल्का सा तेल में भून लेंगे एक मिनट, जिससे काजू में भी एक हल्का सा कलर आ जाएगा और देखने में भी अच्छा लगेगा और टेस्ट भी अच्छा हो जाएगा। काजू हमारा भून के तैयार हो गया है। इसमें हम मिक्स करेंगे एक कप के करीब मटर। जितना हम मटर का उपयोग करेंगे उतना ही हम चावल का भी उपयोग करेंगे इसमें। मटर को एक से डेढ़ मिनट के लिए भूनेंगे। लगातार चलाते हुए इसको एक से डेढ़ मिनट के लिए मटर को अच्छे से भून लें। ये देखिए काजू भी गोल्डन ब्राउन हो गया है, मटर भी हमारा लगभग लगभग अब भून के तैयार है। अब इसमें हम मिक्स करेंगे ये चावल अपने, जो हमने 20 मिनट के लिए सोक करके रखा था। आप कोई सा भी चावल से बना सकते हैं इसको, ज़्यादातर लोग बासमती से बनाते हैं। मेरे पास बासमती नहीं था इसलिए मैंने इसको रेगुलर चावल से बना दिया है। आप किसी चावल से भी बनाएं, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है। इस चावल को हम एक से डेढ़ मिनट के लिए और भूनेंगे मटर के साथ। जैसे ही एक से डेढ़ मिनट तक चावल को भून लेंगे, हम इसमें मिलाएंगे पानी। जितना मटर उतना चावल, उसका डेढ़ गुना पानी। अगर आपने एक कप मटर लिया है तो एक कप चावल लेंगे और डेढ़ कप पानी लेंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे एक साथ और एक बॉयल आने का इंतज़ार करेंगे इसको मिक्स करने के बाद। जैसे ही एक उबाल आना शुरू होता है, हम इसको स्टर करेंगे और स्टर करने के बाद हम इसको आराम से एकदम ढक्कन लगा के मीडियम फ्लेम पे 12 से 15 मिनट के लिए, मीडियम फ्लेम पे हम इसको 12 से 15 मिनट के लिए बॉईल करेंगे।
दस से बारह पंद्रह मिनट के बाद हम इसको निकाल के चेक करते हैं। ढक्कन हटा के ये चावल हमारा पक के तैयार है। थोड़ी सी खुशबू के लिए हम इसमें केवड़ा का जल और थोड़ा अगर आपके पास फूड कलर है तो हल्का सा फूड कलर पानी में घोल के, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, इससे थोड़ा सा देखने में अच्छा लगता है चावल। अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, छोड़ दीजिए। और लास्ट में ये बहुत ज़रूरी है, देसी घी एक चम्मच के करीब। देसी घी को हल्का सा इस पर स्प्लेटर करके इसको ढक्कन लगा देंगे और पंद्रह मिनट के लिए इस चावल को ऐसे ही रेस्ट होने देंगे और उसके बाद इसको सर्व कर लेंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब।